Hello everyone, Reena D kitchen में आपका स्वागत है। आज हम चने की दाल का modak बनाएंगे जो कि सुपर डुपर टेस्टी है। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। हम यहाँ पे लेंगे एक कप चना दाल। इसको हमने पानी में दो घंटे पहले भिगो कर के रखा था तो ये फूल करके डबल हो गया है। और अब हम इसमें तीन कप पानी डाल देंगे। तो जिस पानी में हमने भिगोया था उसी पानी को मैं डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा हल्दी और घी भी डालकर पका सकते हैं और इसका ढक्कन लगाकर दो सीटी लगा लेंगे। अगर आप दाल को नहीं भिगोते हैं तो पानी और ज़्यादा डालें और पाँच छः सीटी लगा लें। और यहाँ पे हम चावल का आटा लेंगे तो दो कप हमने चावल का आटा लिया है और गैस के फ्लेम लो रखेंगे और लगातार चलाते हुए पकाएंगे। इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। इसे हम लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पे पाँच मिनट तक पकाएंगे। उसके बाद हम इसे किसी दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। और अब हम पाँच कप दूध लेंगे। दो कप हमने चावल का आटा लिया है तो डबल से थोड़ा सा ज़्यादा हम इसमें दूध डालेंगे। हम इसे लो फ्लेम पे पकने देंगे और इधर हमारा जो दाल है उसे चेक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे दाल बहुत ही बढ़िया से पक कर के तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसे छान लेंगे। इसका पानी हमें अलग करना है, बस हमें दाल चाहिए। इधर दूध में भी उबाल आ गया है तो अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो यहाँ पे मैं आधा कप चीनी डाल रही हूँ ताकि इसमें हल्की सी मिठास रहे, हमें इसे ज़्यादा मीठा नहीं करना है। चीनी जब अच्छे से घुल जाए तो गैस बंद कर देंगे और उसके बाद हम थोड़ा-थोड़ा चावल का आटा डालेंगे और मिक्स करेंगे। ध्यान रहे इसमें गुठलियाँ बहुत जल्दी पड़ जाती है, तो आप मिक्स करते रहें और थोड़ा-थोड़ा आटा डालते रहें। आप चाहें तो नीचे उतार लें और आराम से पहले आप इसे मिक्स कर लें, उसके बाद फिर से इसे पकाएं। सभी आटे को हमने डाल दिया है और अब हम इसमें डाल देते हैं घी। तो आप अगर छोटे चम्मच से नापें तो दो से तीन चम्मच घी डाल देंगे और इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे जब तक कि ये इकट्ठा ना होने लगे। जो आपको थोड़ा बहुत गुठलियाँ दिख रही है वो पकाते पकाते ऐसे ही ख़त्म हो जाता है और ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा हो जाता है। अभी आप देख सकते हैं ये इकट्ठा होने लगा है, तो हमें इसे एक से दो मिनट और पका लेना है और उसके बाद हम गैस बंद कर देंगे। यहाँ पे हम दो से तीन चम्मच घी लेंगे। यहाँ पे आप कम घी में भी इसे बना सकते हैं। घी जब गर्म हो जाए तो हम इसमें कटे हुए काजू और बादाम डाल देंगे और इसे हल्का सा पका लेंगे।
गैस का फ्लेम लो रखेंगे, हमें इसे ब्राउन नहीं करना है। और अब हम इसमें डाल देंगे चना दाल और इसे भी दो से तीन मिनट लगातार चलाते हुए भून लेंगे ताकि इसका टेस्ट और भी बढ़िया आ जाए। आप चाहें तो इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे गुड़। तो यहाँ पे मैं एक कप से थोड़ा सा कम गुड़ ली हूँ। हमने एक कप चना दाल लिया था तो एक कप ही हम गुड़ लेंगे, थोड़ा सा कम लिया है। और इसे भी लगातार चलाते हुए पकाएंगे मीडियम आंच पे। देखिए यहाँ पे जो गुड़ है वो अच्छी तरह से घुल गया है, लेकिन ये थोड़ा अभी गीला है तो हमें इसे इकट्ठा होने तक पकाना है। यहाँ पे हमने दाल को थाली में फैला दिया था ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए और आटे को हमने ढक कर के रखा था ताकि ये जल्दी ठंडा ना हो। दाल को ऐसे गोल या लंबा बना लेंगे या फिर ऐसे भी भर सकते हैं। मोल्ड में पहली बार थोड़ा सा घी लगा लेंगे, उसके बाद हम इसमें चावल का आटा भरेंगे। आप चाहें तो बिना मोल्ड के भी बना सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा होल कर देंगे और उसके बाद हम इस दाल को इसमें भरेंगे। इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए कितना बढ़िया modak बनकर के तैयार है। ऐसे ही सभी modak बनाकर तैयार कर लेंगे। Thank you for watching.